Hello friends, welcome back to my channel. तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ रोज़ की तरह आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो रोज़ की तरह हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं बहुत ऐसी यूज़फुल टिप्स हैं जिसको अपना करके आप अपने काम को आसानी से कर सकते हैं और अपने ढेरों पैसे भी बचा सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए सबसे पहली टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। कभी कभी क्या होता है कि जैसे बिस्तर हो या सोफ़ा हो, उस पर पानी गिर जाता है या चाय गिर जाती है, तो इसको हमें सुखाने में बहुत ही प्रॉब्लम आती है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, छोटी सी टिप्स अपनाएंगे। न्यूज़पेपर ले लीजिए और कवर के नीचे इस तरह से डाल दीजिए और डालने के बाद में आप इसको हल्के हाथों से थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए। उसके बाद में इस पर थोड़ा सा कोई भी, इससे हमारा सोफ़ा बहुत देर तक गीला नहीं रहेगा, जिससे कि गीला हो जाता है तो हमारा सोफ़ा ख़राब होने का, सोफ़ा हो या बेड हो, जैसे बिस्तर होता है वो भी। फिर इसके बाद में कोई भी टल्कम पाउडर थोड़ा सा डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि जो बैड स्मेल आती है वो भी ख़त्म हो जाएगी और पानी भी सूख जाएगा। तो हल्की सी प्रेस गर्म कर लीजिए, उसके बाद में इस तरह से इस पर चला दीजिए। इससे होगा क्या, हमारा सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा, चाहे चाय गिरी हो या तो पानी हो, सारा सूख जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। देख सकते हैं सारा पानी इस हमारे न्यूज़पेपर में आ गया है। अब इसी पे थोड़ी देर के लिए इसको रख देंगे और थोड़ा सा जो बचा हुआ होगा वो भी सारा इसी में सूख जाएगा, क्योंकि सोफ़ा ये जो होता है ये भारी चीज़ें ज़्यादा धूप में तो नहीं ले जा सकते हैं, तो इसको सुखाने के लिए ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। ये ऐसा होता है जिसके घर में बच्चे होते हैं तो ज़रूर हो जाता है कभी कभी। अगली टिप्स हमारी है मिक्सी को लेकर के। जैसे कि मिक्सी पे हम मसाले पीसते हैं, चटनी पीसते हैं, तो कभी कभी इस पर तेल के छींटे भी पड़ जाते हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कोई भी टल्कम पाउडर ले लीजिए और इस तरह से डाल करके हल्का कपड़ा गीला करके और उससे अपनी मिक्सी को पोंछ देंगे तो सारा तेल जो जितना होगा वो सारा साफ़ हो जाएगा और मिक्सी आपकी साफ़ सुथरा हो जाएगी। क्योंकि मिक्सी हो या kitchen हो, कोई भी चीज़ होती है जब गंदी होती है तो बहुत ही गंदा लगता है और इससे बीमारियों का भी खतरा रहता है। तो इसीलिए अपनी छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं उनको साफ़ करते रहना चाहिए। तो क्या होता है, जैसे कि बीच में कभी कभी होता है चटनी पीसो या मसाला पीसो तो पानी धीरे धीरे अंदर जाता रहता है, तो वो धीरे धीरे गंदगी जमती रहती है। तो उसके लिए हम क्या करें, जब भी मसाला और कुछ पीसे तो तुरंत के तुरंत चाकू में इस तरह से कपड़े को थोड़ा सा लपेट दीजिए। लपेटने के बाद में इसको हम इसी कपड़े की सहायता से और चाकू की सहायता से जो अंदर में है इसमें हाथ नहीं जा सकता है, तो इस तरह से इसको हम साफ़ करते हैं। क्योंकि अगर इसमें धीरे धीरे गंदगी जमती रहती है तो हमारी मिक्सी बहुत जल्दी गंदी हो जाती है और ये बहुत जल्दी जाम भी पड़ जाती है, क्योंकि पानी अगर अंदर रह गया और सूख गया तो हमारी मिक्सी ख़राब होने का बहुत जल्दी खतरा रहता है। तो इस तरह से साफ़ करने के बाद में वायर को इस तरह से लपेट लीजिए। लपेटने के बाद में इसमें हम एक रबड़ बैंड लगा देंगे, क्योंकि ये खुला वायर रहता है तो वायर भी गंदा होता रहता है। और इसके ऊपर कोई भी टी शर्ट या कोई चीज़ फटी पुराना कपड़ा हो उसको इस पर डाल दीजिए, जिससे कि धूल मिट्टी ना पड़े और जब यूज करना हो आप इसको खोल करके यूज कर सकते हैं।
छोटी सी टिप्स है, लेकिन आशा करती हूँ आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करना और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस तरह क्या होता है कि हमारे घर में गर्मियों में हो या सर्दियों में हमारे घर में जो है कॉकरोच बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और एक कॉकरोच घर में बीमारियां फैलाने के लिए बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इसके लिए हमें चाहिए 1 चम्मच गेहूं का आटा ले लीजिए। उसके बाद में आटा जो होता है इसको कॉकरोच बहुत ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। 1 चम्मच इसमें हम डालेंगे जो बोरिक एसिड होता है, ये पाउडर आपको किराना स्टोर पे आराम से मिल जाएगा। फिर इसमें हम आधा चम्मच के करीब इसमें डाल देंगे जो मीठा सोडा होता है। अब तीनों चीज़ों को जो मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल करके इसको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद में ही इसको हम पानी डाल करके इसको एक डो बना लेंगे। अब इसमें जो हमारी पत्तियां नीम की हैं, नीम की पत्तियां हमारे बहुत ही काम आती हैं। आप चाहें तो इसको सुखा करके पाउडर बना के रख सकते हैं। जब भी लगे कि कॉकरोच आपके घर में हैं तो इस तरह से आप डाल सकते हैं, नहीं तो इस तरह से ताज़ी पत्तियों को तोड़ करके इसी में मिला दीजिए और मिलाने के बाद में इसकी गोलियां बना लेंगे। जैसे कि सबसे ज़्यादा हमारे जो कॉकरोच होते हैं kitchen में हो या फ्रिज डोर में हो या सिंक में हो, ये यहाँ से बहुत ज़्यादा निकलते हैं। तो देखिए इस तरह से ये हमारा बनके तैयार है। इसको बहुत ज़्यादा सूखा नहीं बनाना, हल्का गीला ही रखना है ताकि ये जगह जगह रखें जहाँ पे वहाँ पे चिपक सके। अब ये बोरिक एसिड जो होता है इससे कॉकरोच बहुत जल्दी मर जाते हैं और भाग भी जाते हैं। तो इस तरह से गोलियाँ बना लीजिए और गोली बनाने के बाद में आप इसको अपने जहाँ पे लगे कि यहाँ पे कॉकरोच बहुत ज़्यादा है वहाँ पे आप इसको रख सकते हैं। इसकी स्मेल इतनी स्ट्रांग होती है कि कॉकरोच इसको खाने से पहले ही भाग जाएंगे और आपके घर में नहीं रहेंगे। तो जब कॉकरोच नहीं रहेंगे तो आपका घर साफ़ सुथरा रहेगा। दूसरी बात है बच्चों को बीमारियों से भी कोई ख़तरा नहीं रहता है। तो इस तरह से सबसे पहले हम रखेंगे अपने kitchen में, जैसे कि जहाँ पे हम पानी का मटका वटका रखते हैं वहाँ पे रख दीजिए। जहाँ पे थोड़ा ठंडा पाते हैं वहाँ से ही गर्मियों में ज़्यादा निकलते हैं कॉकरोच। तो इस तरह से रखने के बाद में फिर हम एक गोली सिंक में डाल देंगे। इसको तो आप रात में डालिए, दिन में नहीं, बिल्कुल भी न डालें। रात में डाल करके छोड़ दीजिए तो देखेंगे जितने भी इसमें से निकलते हैं वो नहीं निकलेंगे। अब क्या होता है, कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे जो फ्रिज की डोर होती है उसमें ऊपर वाले में हिस्से में छोटे छोटे कॉकरोच कहीं ना कहीं से आ ही जाते हैं। तो उसमें भी इसको लगा करके और फ्रिज को बंद कर दीजिए। अब इसकी स्मेल से आपके फ्रिज के अंदर बिल्कुल भी नहीं आएंगे। उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। और जहाँ पे सिलेंडर रखते हैं वहाँ पे भी इसको रख सकते हैं।
तो चलिए अगली हमारी टिप्स बहुत ही यूजफुल है। गर्मियों में जो है क्या होता है, जब बच्चे हों या बड़े हों, जब शूज़ पहनते हैं तो इसमें बहुत ही गंदी स्मेल आने लगती है, क्योंकि जो पसीना छूटता है उसकी वजह से शूज़ हमारे धुले जाते हैं, साफ़ किए जाते हैं, लेकिन फिर भी इसमें से स्मेल नहीं जाती है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, छोटी सी टिप्स अपनाएंगे। और ये हर किसी के साथ में होता है, क्योंकि जब भी शूज़ निकालते हैं तो इतनी गंदी बदबू आती है कि खुद को ही नहीं बर्दाश्त होती। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कोई भी पाउडर ले लीजिए और जूते के अंदर पहनने से पहले इस तरह से डाल देंगे। तो इससे होगा क्या, जितना भी पसीना होगा वो सारा सूख जाएगा और हमारे पैरों से बदबू भी नहीं आएगी। तो आप भी ये छोटी सी टिप्स ज़रूर अपनाएं। इस तरह से जूतों में डाल दीजिए और उसके बाद जब भी सॉक्स पहनाएं तो सॉक्स में पहले से ही थोड़ा सा जो हमारा टल्कम पाउडर होता है उसको डाल करके तभी पहनाएं। इससे जो गंदी स्मेल आती है वो नहीं आएगी, क्योंकि जब जूते और मोजे निकाले जाते हैं तो बहुत गंदी स्मेल आती है जो कि पूरे घर में फैल जाती है। तो इसके लिए ये छोटी सी टिप्स हमारी आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगी। इस तरह से डाल करके और सारे मोज़ों को इस तरह रगड़ देंगे, इससे जितनी भी बदबू होगी वो सारी दूर हो जाएगी और धीमी धीमी खुशबू आती रहती है, जिससे कि सबको पहनने में भी अच्छा लगेगा और आपका समय भी नहीं बर्बाद होगा, क्योंकि ये डेली के डेली धुलने पड़ते हैं शूज़। और इस तरह से अगर करेंगे तो आपको इतनी जल्दी धुलना नहीं पड़ेगा। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी टिप्स आप लोगों को पसंद ज़रूर आएगी और हेल्प आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी। तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और मैं इसी तरह की नई नई टिप्स लेकर के आती रहती हूँ। तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। और आज है हैप्पी मदर्स डे, तो आप सभी को हमारी तरफ से मदर्स डे की ढेरों शुभकामनाएं। आप लोग इसी तरह अपनी अपनी मम्मियों को इसी तरह प्यार करते रहें। मैं फिर इसी तरह की नेक्स्ट टिप्स के साथ में आपकी सेवा में आ जाऊंगी। तब तक के लिए thanks for watching. और फुल वीडियो वॉच करने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ लाइक कर दिया करें, आप लोग लाइक नहीं करते हैं। Thanks for watching.